और हमारे तुफानी शाहब जो रोजगार सिर्जन में अपनी शमय बहुमली शमय और बंबे की धर्ती से बिहार के धर्ती पर जो रोजगार मुहया के लिए अगरसर हुए हैं मैं उनको भी धन्यवाद देते हैं कि यह बादा किया कि 10 लाख नौकरी नहीं 10 लाख रोजगार यानि हम 20 लाख नौकरी और रोजगार देने का काम नोजवानों को करेंगे दुआ करते हैं कि इनकी फैक्टरी अच्छी चले ताकि यह हैं कि लोकल लोग जो है फाइदा उठा सके उत रहो हैं एक सो डस लोग को इंशाला रोजगार देुए लोकल अस्तर के भी कारीघर है और बाहर के भी कारीघर हैं उनको बाहर वाले को रहने का सुख्षिदा हर् सकते हैं महाराष्ट सेट के अंदर में जो परिशानिया हरानिया उतारते थे और इसकी जगह पर हमारी बिहार सरकार ने यहां लाई बहुत अच्छा किया है जो हम लोग महाराष्ट में जाकर के 2000 किलोमीटर करते थे इन्हों ने वह सुविधा अपने गाउं में दिया इस धर करना चाहेंगे कि जब हम लोग इस तरह का मेहनत कर रहा है तो हमसे ज़्यादा मेहनत करने की उनको जरू कि देखिए डिपही में रेहान बैक फैक्टी का उध्गाटन हो रहा है जलाल उद्दिन उर्फ तुफानी के दोवारा और देखिए इस मौके पर चिरे विधान सभ है कि आज इस उध्गाटन औसर पर आपको पहुंचने के लिए आपके पूरे टिम को धन्यवाद देते हैं और हमारे तुफानी शाहब जो रोजगार सिर्जन में अपनी शमय बहुमल शमय और बंबे की धर्ती से बिहार के धर्ती पर लाकर रोजगार का जो रोजगार मु बिहार की जो सरकार है तेजस्वी जी नितिश जी की जो सरकार है तेजस्वी जी हमारे पूर्व में ही जी समय 2020 का चुनाव चल रहा था उन्होंने बोला था कि हमारी जब सरकार होगी तो हम 10 लाक नोजवानों को नोकरी देने का काम करेंगे किसी कारण बस आवाम के असिरबाद का मुखमंत्री वो रहें लेकिन सर्टिफिकेट का मुखमंत्री वो नहीं बन सके कुछ ऐसे लोग अबैद ठंग से जो पेश किये जिसका परिनाम हुआ कि वो सरकार में नहीं आए लेकिन हलात ऐसी बदली की कुछ दिनों के बाद उस सरकार में चले आए तेजस्वी जी जिस दिन से सरकार में आए उनका जो सोच था उन्होंने जो वादा किया था कि हमारी सरकार होकी तो पहली कबिनेट के बैठक में हम पहली कलम से 10 लाख नौजवानों को नौकरी देने का काम करेंगे तो सरकार बंते बंते तेस्वी जी ने परत्सम मुखमंतरी जी के पास हैं जानते हैं और तेजश्वी जी मुखमंतरी जी ने यह बादा किया कि दस लाख नौकरी नहीं दस लाख रोजगार यानि हम 20 लाख नौकरी और रोजगार देने का काम नौजवानों को करेंगे और उस पर हमारी सरकार अग्रसर है यह तुफानी जी हो असलम जी हो यह साथ जो करखाने खुले हैं हमारे इस अनुमंदल में इसमें सरकार का बहुत ह उत्म सोच है और सरकार हमारी अग्रसर है दिन परती दिन नौजवानों को रोजगार देने के लिए और बिहार से प्लाइन को बंद करने के लिए तो देख सकते हैं रिहान वैक फैक्टिक उद्घाडन के मौके पर शिभारम के मौके पर मुफ्ती अहमदुल्ला साफ फुल पूरी यहां पर तश्रीफ फर्मा है दूआ के लिए यहां पर आये हैं दूआ किया गया है रोजगार के तरक्य के लिए इसमें बरकत के लिए फाइदा उठा सकें गाओं दियाद के लोग भी जो गरीबी गरीबी है गुरुबत है वो सब चीज़ें दोर हो सकें दूआ करते हैं इनके लिए तालीम से जोड़ने के लिए क्या कुछ तरह की मुहिम आपकी चल लई है तालीम के लिए बड़ा निजाम हम यूपी में तयार नहीं हो पाएगा इसलिए हर किसी को जूड़ना चाहिए और बच्छों को पढ़ाना चाहिए असरी तालीम भी और दीनी तालीम भी उसके लिए हम भी कोशिश कर रहे हैं मालिक से कि सब चीज़ें अच्छे सचे हो एक और सवाल जो पूरे आवाम के लिए पूच्छ चाहिए और सो में अच्छा इंधी राता है आप अच्छे से नहीं रखते आप हमारे आए खाने पी दयाम रहने के इंदिजाम उनकी तवाम तरह की सुहलते हैं गर्मी ठंडी का इंदिजामा ऐसा नहीं मदर से नहीं कह सकते आप चंद जंगों पर कह सकते हैं पहला जो सव मुहम्मद जलाल उद्दिन उर्फ तुफान लोगों को रोजगार से जोडने के लिए उन्होंने अपना बैक का आज उद्घाटन किया है आज अपने कंपनी का उद्घाटन किया क्या कहेंगे आज उद्घाटन हुआ आपके रहान बैक का काफी लोग आये हैं शुफकामला दस लोग को इंशालल रोजगार देगा अभी फिलाल 40 मशीन आपने लगा हुआ है आगी क्या प्लानिंग रहेगी आगे की प्लानिंग है कि सब्डेट सो मसीन चलाएंगे इंशालला कारिगर कहां के होंगे यहां लोकल अस्तर के भी कारिगर है और बाहर के भी कारिगर है पर शुपिने का सब नजाम है और बाकी गाउंवाले जो है तो गिरामीन वाले आएंगे और चले जाएंगे किसी एक कमपनी के लिए काम करेंगे आलग अलग कमक्पनी का मुनिफेक्शिन करेंगे आप नहीं अभी तो हमारा मिश्टर सब्सॉत हैं हम लोग उन्हीं के पहतर कदम उठाया है लोग को रोजगार से जोड़ने के लिए कि बहुत खुशी की बात है और ऐसा और करखाना भी खुलना चाहिए गाउव एरिया में कि जो बाहर को जाने आने में परसानी होता है जो रहने में उससे कम से कम छुटगारा मिले आदमी को अपने बिहार में पहले कहां करते थे आप मंबई में कारीकर है अब पैसा आप घर पे कमा सकते हैं जिए आपका यह अब क्या करते हैं अच्छा बैक करते हैं क्या लग रहा है वापको कटिंग करने के लिए बाहर नहीं जाना पड़ेगा तुफान जीन यह मौका आपके घर में लाद दिया ह यह तुफान साहब का बहुत बड़ा एश्रान है और लोगों से भी यह कहेंगे कि इनका समर्थन करें और इनका सपोर्ट करें और दोवा भी करें इस कंपनी के लिए कि और डेवलेक मान हो गाहँ भी डेवलेक हो समाज भी डेवलेक हो और इनका बहुत बड़ी कुर्वानी ह इस कंपनी को यहां तक ले लाने का तुफान सहाब के अब्बू है मुहम्मद उमेश सहाब काफी में हमानों का स्वागत कर रहे हैं खेर मगदम कर रहे हैं यहां पर खड़े हैं डटे हुए हैं आज आपके लड़के का उद्गाटन हुआ बैक कंपनी का क्या कुछ कहेंगे बात देता हूं यहां के गरीबे गुर्वों अपनी जिन्दगी बसर वाइत मिनान के साथ अपनी जिन्दगी गुजार ले क्या नाव है अपका अमद वाशिफ रदा रजा सहाब यह बताइए तुफान जी ने घाटन किया क्या लग रहा है आपको इन्हों ने किया है सवीधा अपने गावों में दिया है यह बहुत बड़ी बात है बहुत खुसी की बात इन्हें को 2000 किलो मेटर नहीं जाना पड़ेगा वह काम नोगा में करेंगे बस अब सरकार से सरे यह एक उनले है कि हम लोग को लाइट का ये कर दिया जाए लाइट क्या और दूसरा यह तुफानी जी तो करही रहे हैं इसे इस धर्ती का इस गाउं का विकास होगा इस परखंड का विकास होगा इस जिला का विकास होगा इस देश का विकास होगा जिस देश का इंडिस्ट्री आगे होता है वो देख डवलप्रिंट होता है इस फॉर चाइना उसके हां इंडिस्ट्री घर घर है नितीशी का और तेश्वी जी का यह धारना है कि हम भी उसी के नकल करके हम भी देश को आगे की तरफ इस फॉर चाइना उसके हम लोग इस तरह का मेहनत कर रहे हैं तो हमसे जादा मेहनत करने की उनको जरूरत हूं हमको आगे बढ़ाएंगे तब लोग आगे बढ़ाएंगे तो हम लोग आगे बढ़ेंगे से जाधा बढ़ाने का काम और लोग करें तब हम लोग आगे बढ़ेंगे तो लोगों को रुजगार से जोड़ने के लिए एक बेहतरीन पहल और ब्हतरीन कदम कहा जा सकता है इन लोग के दोवारा जो यहां पर ग्रामी नश्थर पर बैग का खाना खोल करके लोगों को र 24 के पर इसको फॉलो करके लाइक कर दीजिए मनाकाद होगी अगली वीडियो में बहुत धन्यवाद कर दो कर दो